हेलो दोस्तों, welcome to fundamental trader. आज के इस वीडियो में हम Nifty और bank nifty की एनालिसिस करेंगे आने वाले वीक के लिए, जो नेक्स्ट वीक स्टार्ट होगी मंडे से। उस वीक में आ, क्या रेंज हो सकती है Nifty की और bank nifty की, क्या लेवल्स हो सकते हैं, कब आपको कॉल बाय करना चाहिए, कब आपको पुट बाय करना चाहिए, ये हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और तो चलिए बात करते हैं Nifty की पहले और चार्ट पे देखते हैं इसकी क्या ट्रेंड है। तो आपके सामने मैंने जो डेली चार्ट को लगाया है, डेली चार्ट पे जो आरएसआई का लेवल निकल कर आ रही है वो 54 की है। और अगर आप एमएसीडी की तरफ देखेंगे तो मोमेंटम जो है वो न्यूट्रल दिखाई दे रही है, एमएसीडी के लाइन जीरो लाइन पे है। और अगर आरएसआई को आप देखेंगे तो ये 50 और 60 के बीच की जो रेंज है ये बहुत ही डाउटफुल होती है। तो ऐसे में आप आरएसआई की कंफर्मेशन आप एमएसीडी से ले सकते हैं। अगर एमएसीडी के लाइन जीरो लाइन से ऊपर है तो आप इसे पॉजिटिव मोमेंटम समझेंगे, और अगर एमएसीडी के लाइन जीरो लाइन से नीचे है तो आप इसे बियरिश मोमेंटम समझ सकते हैं। तो करेंटली जो एमएसीडी लाइन अभी जीरो पे है तो मैं इसे न्यूट्रल समझूंगा। और अगर आप कैंडलस्टिक पैटर्न को भी देखेंगे तो आप देखिए कैंडलस्टिक पैटर्न बार बार ऊपर की तरफ जा रही है, जो क्लोजिंग हो रही है वो बार बार ऊपर की तरफ जा रही है, रेजिस्टेंस को ब्रेक करती हुई जा रही है, लेकिन सपोर्ट को ब्रेक नहीं कर रही है। तो ये कहना बिल्कुल गलत होगा कि मोमेंटम जो है वो बियरिश का साइड है, क्योंकि बार बार जो है मार्केट गैप में ओपनिंग हो रही है। गैप में ओपनिंग होने का मतलब तो यही है कि मार्केट की जो प्रेशर है नीचे के साइड से वो बाइंग के साइड है। तो ऐसे में आपको भी बाय करके चलना चाहिए। चलिए वीकली चार्ट पे भी देखते हैं। वीकली चार्ट पे जो आरएसआई का लेवल निकल कर आ रही है वो 60 की है। एमएसीडी की तरफ भी अगर देखेंगे तो मोमेंटम जो है वो बुलिश है, क्रॉसओवर बियरिश है। लेकिन देखिए बियरिश क्रॉसओवर का मतलब नहीं होता है कि मोमेंटम जो है वो बियरिश है। ये क्रॉसओवर कभी भी जीरो लाइन के ऊपर पॉजिटिव क्रॉसओवर भी बन जाएगी। तो क्रॉसओवर पे बिल्कुल भी ध्यान मत दीजिए। मोमेंटम जो है यहाँ पे बुलिश है। और अगर आप कैंडलस्टिक पैटर्न को भी देखेंगे वीकली चार्ट पे तो रेजिस्टेंस को ब्रेक करते हुए ये ऊपर जा रही है। मंथली चार्ट पे कोई ट्रेंड देखने का मतलब ही नहीं, क्योंकि मंथली चार्ट पे जो है वो अभी भी ट्रेंड बुलिश है। तो आपके सामने जो Nifty के अंदर ट्रेंड दिखाई दे रही है, डेली चार्ट पे जो है वो मार्केट न्यूट्रल है, लेकिन वीकली और मंथली साइड भी जो है वो बुलिश है। तो ऐसे में जब लॉन्गर टाइम फ्रेम पे जो ट्रेंड है वो बुलिश है तो आपको यहाँ पे सेल करने के लिए नहीं सोचना चाहिए, यहाँ पे पुट बाय करने के लिए बिल्कुल नहीं सोचना चाहिए, क्योंकि जब तक लॉन्गर टाइम फ्रेम पे मार्केट बियरिश नहीं होती है आप शॉर्ट मत करो, आप पुट बाय मत करो। और मैं पिछले भी वीडियो में यही बताया हूँ कि मार्केट जो है वो अभी बुलिश है, तो आपको बाय करके ही चलना चाहिए। अगर मैं Nifty की वीकली रेंज बताऊँ, ये रेंज का मतलब है मार्केट जो है नेक्स्ट वीक की जो एक कैंडल बनेगी Nifty की, उस कैंडल का क्या हाई हो सकता है, क्या लो हो सकता है, मतलब एक रेंज पता करने की कोशिश कर रहा हूँ, एक रेंज एनालाइज करने की कोशिश करता हूँ। तो मुझे लगता है पंद्रह हज़ार तीन सौ और चौदह हज़ार दो सौ की जो रेंज है, ये एक अपर साइड और लोअर साइड की रेंज बन सकती है वीकली चार्ट की। तो आपको ट्रेड कैसे लेना है इस रेंज में, चौदह हज़ार नौ सौ के ऊपर आप बाय कीजिएगा। चौदह हज़ार नौ सौ के ऊपर अगर मार्केट जाने लगे, डेली टाइम फ्रेम पे अगर चौदह हज़ार नौ सौ के ऊपर मार्केट क्लोज होती है तो आप यहाँ से बाय कर सकते हैं। टारगेट बनेगा पंद्रह हज़ार एक सौ और, और उसके बाद आप स्टॉप लॉस को ट्रेल भी कर सकते हैं। हो सकता है मार्केट उसके बाद बुलिश हो जाए और पंद्रह हज़ार दो सौ के लेवल भी क्रॉस कर सकती है। Nifty के अंदर शॉर्ट की कोई ट्रेंड नहीं मैं बताऊंगा, शॉर्ट के कोई लेवल्स मुझे दिखाई ही नहीं देते Nifty के अंदर, क्योंकि मार्केट जो है अभी Nifty के अंदर बहुत बुलिश है, काफ़ी स्ट्रेंथ है। तो शॉर्ट के साइड मैंने कोई लेवल्स नहीं दिए हैं, इसलिए तो मैं बोलूँगा कि आप भी बाय के साइड ही जाइए और चौदह हज़ार नौ सौ के ऊपर जाता है तो आप बाय कीजिए कॉल। और चलिए मैं bank nifty को भी देख लेता हूँ। ये bank nifty के आप डेली चार्ट है, आप देखो यहाँ पे आरएसआई की जो लेवल निकल कर आ रही है वो 50 के है, मतलब यहाँ पे बिल्कुल ही न्यूट्रल जैसा दिख रहा है मुझे। एमएसीडी की तरफ भी देखेंगे तो जीरो लाइन के बहुत क्लोज है ये एमएसीडी लाइन, तो मुझे यहाँ पे भी डेली चार्ट पे न्यूट्रल के मोमेंटम दिखाई देती है। और आप अगर आप कैंडलस्टिक पैटर्न को भी देखेंगे तो आप देखिए जो कैंडल्स की क्लोजिंग हो रही है वो बार-बार अपने हाई के ऊपर क्लोज होने की कोशिश कर रही है, सपोर्ट को ब्रेक नहीं कर रही है bank nifty के अंदर। तो यहाँ पे जो कैंडल्स की जो मोमेंटम दिखाई दे रही है वो बुलिश के ही साइड मोमेंटम दिखाई दे रही है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि ये बुलिश की मोमेंटम तो है, लेकिन कैंडल्स की जो फॉर्मेशन है, जो कैंडल की बुलिश की मोमेंटम, वो इतनी स्ट्रॉन्ग मोमेंटम नहीं है। तो Nifty बैंक अभी भी कहीं ना कहीं वीक है, इसलिए डेली चार्ट पे ये न्यूट्रल की साइन दिखाई दे रही है। मार्केट ऊपर जाने की पूरी कोशिश कर रही है, लेकिन पूरी मोमेंटम नहीं मिल पा रही है, तो ऊपर जाना मुश्किल लग रहा है। लेकिन फिर भी आप इसमें बाय करके ही चलेंगे। और पुट बाय करना यहाँ पे बहुत ज़्यादा रिस्की है, क्योंकि अगर आप पुट आप बाय भी करोगे तो प्रॉफिट का जो लेवल है, वो प्रॉफिट की जो पॉइंट है वो बहुत कम मिलेगी। वीकली चार्ट पे बात करें तो आरएसआई की जो लेवल निकल कर आ रही है वो 56 की है। एमएसीडी की तरफ देखेंगे तो क्रॉसओवर जो है वो बेयरिश है, लेकिन एमएसीडी लाइन के ऊपर है। तो यहाँ पे मैं बिल्कुल ही बुलिश मोमेंटम समझूंगा, क्योंकि एमएसीडी जो लाइन है वो जीरो लाइन के ऊपर है। आरएसआई की जो मोमेंटम है वो 55 से ऊपर है। और अगर आप कैंडलस्टिक पैटर्न को भी देखेंगे तो इसकी जो मोमेंटम दिखाई दे रही है वो बार-बार अपने हाई के ऊपर क्लोजिंग हो रही है। आप देखो कैंडल्स को जो 30,900 जो मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, उसी लेवल से ये सपोर्ट लेकर मार्केट ऊपर जाने की पूरी कोशिश कर रही है। तो वीकली चार्ट पर मुझे कोई भी वीकनेस दिखाई नहीं दे रही है और मोमेंटम बहुत स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रही है वीकली चार्ट पे, और मंथली चार्ट पे ऑलरेडी बुलिश मोमेंटम बनी हुई है। तो bank nifty के अंदर जो ट्रेंड निकल कर आई है वो डेली चार्ट पे न्यूट्रल है और वीकली और मंथली चार्ट पे यहाँ पे जो मार्केट है वो बुलिश है। तो bank nifty के अंदर भी सेम ट्रेंड है, आपको बाय करके ही चलना चाहिए, पुट बाय नहीं करना चाहिए। अगर आपको बाय करना है तो आप अपॉर्चुनिटी ढूंढिए कॉल को बाय करने की। अगर bank nifty के अंदर मैं वीकली लेवल्स की बात करूँ, वीकली एक रेंज की बात करूँ, किस रेंज में कैंडल बन सकती है आने वाले वीक की क्या जो कैंडल बनेगी, तो मुझे लगता है चौंतीस हज़ार आठ सौ पचास, थ्री फोर एट फाइव जीरो और थ्री जीरो नाइन डबल जीरो जो कि एक मेजर सपोर्ट है, इस रेंज में कैंडल बन सकती है इस वीक की कैंडल। मुझे नहीं लगता कि इतनी बड़ी कैंडल बनेगी ये कि 34,850 के भी ऊपर चली जाए, नहीं, एक वीक में इतनी बड़ी कैंडल नहीं बन सकती है और इतनी नीचे भी नहीं जा सकती कि 30,900 की रेंज को एक वीक में ही क्रॉस कर दे। हो सकता है बट रेयर है, ऐसा केस मुझे अभी दिखाई नहीं देता। तो ये रेंज लगती है मुझे, इस रेंज में ही कहीं ओपनिंग होगी, इस रेंज में ही कहीं क्लोजिंग होगी। तो अगर आपको बाय करना है तो 33,300 की जो लेवल है, 33,300 की जो लेवल है, तो इस लेवल पे ऊपर अगर आपको डेली चार्ट पर क्लोजिंग मिलती है तो आप इसमें बाय कर सकते हैं। टारगेट होगा thirty four thousand three hundred, one thousand की पॉइंट की प्रॉफिट है। अगर आपको इसमें पुट बाय करना है तो आप 31,900 की जो लेवल है, अगर इसके नीचे आपको क्लोजिंग मिलती है तो आप पुट बाय कर सकते हो, 31,200 की टारगेट बन सकती है। तो जो लेवल से आप इसका स्नैपशॉट ले सकते हो या फिर आप इसे अपने चार्ट पे मार्क कर सकते हो बाय और सेल के इंडिकेशंस के लिए। बट मैं फिर से बोलूँगा आपको, पुट बाय करना अभी इस टाइम पे रिस्की है, क्योंकि या तो Nifty और bank nifty साइडवेज हो सकता है या तो वो ऊपर जाएगा, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये नीचे आएगा। चलिए इस पे और हम डिस्कशन करेंगे क्यों मैं बता रहा हूँ कि ये नीचे नहीं आ सकता। अभी के लिए ये लेवल्स आप नोट करके रख सकते हैं, ये लेवल्स आपके बहुत काम आने वाले हैं नेक्स्ट वीक में। अब देखो ये जो Nifty बैंक की ये जो कैंडल्स मैं दिखा रहा हूँ आपको एक सर्कल में, ये कुछ 15-20 दिन की कैंडल्स है ये। आप यहाँ पे आप एक चीज़ करो, नोटिस करो जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये जो मैंने ग्रीन लाइंस मार्क किए हैं, आप देखो इस सपोर्ट को कोई भी कैंडल ने ब्रेक नहीं किया, बार बार मार्केट जो है वो ऊपर जा रही है। अब देखो किसी भी लेवल को जाके सपोर्ट को ब्रेक नहीं किया है, सिर्फ दो जगह सपोर्ट ब्रेक हुई है इस 20 दिन में। ये जो 20 दिन की कैंडल है इसमें सिर्फ दो बार ही ऐसा हुआ कि सपोर्ट को ब्रेक की है Nifty, bank nifty, नहीं तो वो बार बार ऊपर की तरफ जा रही है। या तो मार्केट गैप अप ओपनिंग होती है, थोड़ी सी नीचे आती है लेकिन सपोर्ट ब्रेक नहीं होती है, गैप डाउन ओपन होती है लेकिन सपोर्ट ब्रेक नहीं होती है। देखिए सपोर्ट का लेवल को ब्रेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
तो ब्रेक हो ही नहीं रही है या मोमेंटम बार बार ऊपर की तरफ है। तो यहाँ पे आपको पुट बाय करना कितना रिस्की वर्क है आप समझ नहीं रहे हो। तो बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि मार्केट नीचे आएगी, मार्केट नीचे आएगी। भाई मार्केट नीचे नहीं आती, मार्केट ऊपर चली जाती है। ये वो लोग ही हैं जो दिसंबर के टाइम पे जब था, जब मार्केट मार्च के बाद से रिकवर की थी, बहुत लोग सोच रहे थे कि अब मार्केट ऊपर नहीं जाएगी, ये मार्केट बहुत ऊपर हो गया, अब मार्केट गिरेगी। उस टाइम भी वो लोग ने बाय नहीं किया, मार्केट गिरी नहीं, मार्केट के बाद बजट आ गया। उस उस टाइम भी लोगों ने सोचा कि अब मार्केट गिरेगी, लेकिन गिरी नहीं, बजट के बाद मार्केट और ऊपर चलती चली गई। तो ये लोग हमेशा अपॉर्चुनिटी को मिस कर देते हैं। उनको लगता है कि मार्केट गिरेगी क्योंकि मार्केट गैप में ओपनिंग हो रही है। ये गैप की स्ट्रेटेजी बहुत लोगों को समझ ही नहीं आती, क्योंकि बहुत लोगों को लगता है मार्केट गैप में है, मार्केट उस गैप को फिल करने के नीचे आएगी। अब अब आप ये देखो जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये गैप की जो आपकी सिचुएशन होती है ना, वो आपको मैं क्लियर करता हूँ। ये देखो आपके सामने मैंने Nifty बैंक की वीकली चार्ट लगाई है। वीकली चार्ट पे ये जो वीक है 11 मई 2009 की वीक वीक है, ठीक है। 11 मई 2009 को जो गैप बनाई थी वो 600 की गैप बनाई थी, ठीक है। आप देखो ये जो 11 मई 2009 के 600 पॉइंट के जो गैप है, ये वीकली चार्ट पे गैप है भाई, डेली चार्ट पे छोड़ो, वीकली चार्ट पे जो ये गैप है वो गैप आज तक फिल नहीं हुई। आज से 2009 के बाद ये 10 साल हो गए, आज तक ये गैप को फिल नहीं किया है। तो क्या आपको लगता है इस गैप को फिल करने के लिए Nifty वापस 6000 के लेवल तक आएगा? ये देखो आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग मिलेगी, मैंने जूम आउट किया, ये देखो जो वीक की मैंने बताया जो गैप है, और आप देखो प्रेजेंट कंडीशन जो है, इस गैप को अभी तक फिल नहीं किया गया। और आप ये भी देखो इसके पहले भी जो 26,000 के लेवल है यहाँ पे भी गैप है। तो अब आप बोलोगे कि ये जो 26,000 के लेवल पे जो गैप है, bank nifty 26,000 के नीचे भी आ सकती है, तो ये तो हद हो गई। मतलब ये स्ट्रैटेजी अगर काम करती, तो अगर ये गैप फिल करने की स्ट्रैटेजी वर्क करती चार्ट पे, तो bank nifty कब का 6000 के लेवल तक आ जाता, उसे उस गैप को फिल करता और उसके बाद ही ऊपर जाता। और ये तो वीकली चार्ट पे, अगर आप डेली चार्ट पे देखोगे तो गैप का भंडारा मिलेगा आपको, इतने सारे गैप है डेली चार्ट पे। तो ये गैप फिल करने की स्ट्रैटेजी के चक्कर में मत रहो, वेट मत करो कि गैप फिल होगी तभी हम बाय करेंगे, ऐसा नहीं होता हर बार। तो गैप के चक्कर में ना रहें आप। अगर आपको बाय करने की अपॉर्चुनिटी मिलती है, बाय की अपॉर्चुनिटी मिलती है, मार्केट की सेंटिमेंट अगर पॉजिटिव है तो बिल्कुल बाय करो। गैप फिल करने वाली स्ट्रैटेजी के चक्कर में रहोगे तो अपॉर्चुनिटी मिस कर दोगे। और एक बात को आप समझो, जो जो रैली आप देख रहे हो Nifty के अंदर, bank nifty के अंदर, आपको लगता है कि इस Nifty और bank nifty में वीकनेस दिखाई दे रही है? अब देखो कोविड के केसेस पिछले कितने दिन से बार बार ऊपर की तरफ जा रही है। पहले दो लाख आई, फिर तीन लाख आई, फिर चार लाख केस आने लग गए। लेकिन क्या आपको इसका इम्पैक्ट दिख रहा है चार्ट पे? आपको इसका इम्पैक्ट दिख ही नहीं रहा होगा चार्ट पे, क्योंकि bank nifty Nifty दोनों ऊपर की तरफ जा रही है। केसेस तो बढ़ रहे हैं, केसेस हर दिन ऊपर आ रही है, लेकिन मार्केट फिर भी ऊपर की तरफ जा रही है। तो मार्केट नीचे नहीं आने वाली है जहाँ तक मुझे लगता है। तो जो लोग इस इंतज़ार में रुके हैं कि मार्केट नीचे आएगी, मार्केट क्रैश होगी, उसके बाद मैं बाय करूँगा, तो आप सोचते रह जाओगे, मार्केट ऊपर निकल जाएगी। मार्केट को जितना नीचे आना था वो उतना नीचे आ चुका है। मैं क्यों बोल रहा हूँ कि मार्केट को जितना नीचे आना था आ चुका है और अब ऊपर जाएगा, एक और एग्जांपल मैं बताता हूँ, आप समझो। और जो मैं ये एनालिसिस आपको बता रहा हूँ, जो मैं ये बात आपको बता रहा हूँ, वो आपको पूरे यूट्यूब में कोई नहीं बताता। देखो ये जो टाइम था जब लॉकडाउन का टाइम था, ठीक है, ये फरवरी मार्च की सिचुएशन है जब मार्केट क्रैश हुई थी, ठीक है। आप समझो ये क्रैश क्यों हुई थी, ये क्रैश कब हुई थी, किस न्यूज़ पे हुई थी ये क्रैश? लॉकडाउन के न्यूज़ पे क्रैश हुई थी, कोविड के न्यूज़ पे क्रैश नहीं हुई थी। जब मोदी जी ने बोला कि तीन मंथ की लॉकडाउन लग रही है, वन मंथ की लॉकडाउन लग रही है, मार्केट क्रैश कर गई, क्योंकि पता नहीं था कि ये लॉकडाउन कब ख़त्म होगा या फिर एक्सटेंड होगा। लोगों के अंदर एक कन्फ्यूजन था, तो इतनी बड़ी क्रैश आई। कोविड की वजह से क्रैश नहीं आई, ठीक है, लॉकडाउन की वजह से क्रैश आई। और ये देखो जो मैं मार्क किया हूँ, आप यहाँ पे चार्ट पे देखो, ये मई से, मई जून से ही Nifty के अंदर आप देखो यहाँ पे रिवर्सल दिख गया आपको। मार्केट बहुत ही तेज़ी से ऊपर की तरफ जाने लग गई थी। जून जुलाई अगस्त तक तो ये अपने हाफ रिट्रेस कर चुका था। लेकिन आप इस बात को समझो, ये अप्रैल मई जून में ही जब मार्केट ऊपर जा रही थी तो इंडिया में, भारत में केस बढ़ रहे थे कोविड के। वो केस तो स्टार्टिंग थी, ठीक है, मई जून में तो पीक पे आया था केस। और जब इंडिया में कोविड के केसेस पीक पे थी ना, तो मार्केट एक हाई बना रही थी, एक हायर हाई बना रही थी। मार्केट में जो क्रैश आया, मार्केट के अंदर जो डीप आई, वो लॉकडाउन के वजह से आया। कोविड की केस में तो मार्केट ऊपर जा रही थी और अब भी वही हो रहा है। आप देखो ये जो मार्केट में फॉल आई वो लॉकडाउन का डर से ही फॉल आ रही थी। सबको लग रहा था कि कोविड के केस की वजह से लॉकडाउन आएगा, लेकिन मोदी जी ने आकर ये बोल दिया कि हम लॉकडाउन नहीं करेंगे, ठीक है। और उसके बाद के देखो जो कैंडल्स बन रही है वो नीचे जाने को रेडी ही नहीं है। मोमेंटम जो है वो बुलिश के साइड बनते हुए दिख रही है। तो मार्केट कुछ ऐसे ही चलती है, जब आप सोचते हो कि मार्केट और गिरेगी तो मार्केट गिरती नहीं है, मार्केट और ऊपर चली जाती है। तो अगर आपको बाय करना है तो बाय करने के लिए कुछ वेट मत कीजिए, आप बाय कर लो। अगर आपको रिस्क लगता है तो आप स्मॉल क्वांटिटी में बाय करो, किसी दूसरे के एनालिसिस को मत देखो। तुम्हें लगता है कि अगर मुझे बाय करना चाहिए क्योंकि मार्केट ऊपर जाने वाली है, तो बाय करो, बड़ी क्वांटिटी में बाय मत करो, स्मॉल क्वांटिटी से एंट्री लो। अगर मार्केट नीचे जाती है तो एवरेज करने के लिए रेडी रहो। और अभी फिर से यही लग रहा है, ऐसा लग रहा है सबको कि मार्केट अभी और नीचे आएगी, बट मुझे नहीं लगता कि मार्केट अभी और नीचे आएगी। मार्केट की जो मोमेंटम दिखाई दे रही है वो ऊपर की तरफ ही दिखाई दे रही है। तो ओवरऑल समरी ये है कि मार्केट के अंदर कोविड का कोई रिएक्शन नहीं दिख रहा है, चार्ट पे मार्केट ऊपर जा रही है। सेकंड पॉइंट, यूएस की मार्केट जो है वो ऊपर जा रही है, उसके अंदर कोई भी बेयरिश मोमेंटम नहीं दिखाई देती, कोई भी वीकनेस दिखाई नहीं दे रही है। थर्ड पॉइंट, इंडिया में कोई लॉकडाउन होने के चांसेस नहीं दिखाई दे रही है। सेंटर ने मान लिया है, मोदी जी ने बता दिया है कि वो लॉकडाउन नहीं करेंगे। तो ये जो तीन पॉइंट है और जो चार्ट पर प्राइस एक्शन दिख रहा है, मुझे कहीं से भी ये नहीं लग रहा है कि मार्केट नीचे क्रैश करेगी या फिर नीचे के सपोर्ट को ब्रेक करेगी। तो मैं तो यही बोलूँगा कि आपको बाय करके चलना चाहिए। तो इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करता हूँ और अगर आपको कुछ भी क्वेरी होती है तो आप कमेंट कर सकते हो। अभी के लिए अगर बस मेरा वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करके मोटिवेट ज़रूर कीजिए।
ये आप डिसाइड करेंगे कि आपको बाय करना है या नहीं करना है। पैसा आपका है, मैं ये नहीं बोल रहा कि आप मेरे बताए गए शेयर्स पे बाय करें। आप अपना एनालिसिस खुद करें, आप अपने एडवाइजर से सलाह लें। अगर आपको लॉस या प्रॉफिट होता है तो इसमें मेरे या मेरे चैनल की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होगी।